ओम शांति। आज 23 जनवरी 2022 है और आज बाबा हमें स्मृति दिला रहे हैं कि हम रूहानी यात्री हैं। शास्त्रों में हमारा गायन यात्रा के रूप से भी है तो पंडा अर्थात जो दूसरों को यात्रा कराते हैं उस रूप से भी है। हमारी ये रूहानी यात्रा भी बहुत न्यारी है, बहुत अनोखी है। तो इस यात्रा में हमारा गाइड वो है शिव बाबा और इस यात्रा में हमें फॉलो करना है ब्रह्मा बाबा को, जो सर्वश्रेष्ठ पंडा है। तो आइए, क्या कर्तव्य है रूहानी यात्री के, ये जानते हैं आज के बाबा के अव्यक्त इशारों से। हर एक की विशेषता देखो, लेकिन फॉलो फादर करो। आपस में रिगार्ड रखो, लेकिन गाइड एक बाप है। कोई भाई बहन गाइड नहीं बन सकता। गॉड गाइड है और साकार एग्जाम्पल ब्रह्मा बाप है। कोई भी निमित्त है, लेकिन निमित्त बनाया किसने? बाप ने बनाया। तो फिर बाप याद आएगा ना? ब्राह्मण अर्थात सदा ब्रह्मा समान ब्रह्मचारी। जो ब्रह्मा बाप का आचरण वही सर्व ब्राह्मणों का आचरण अर्थात कर्म हो। उच्चारण भी ब्रह्मा बाप समान हो, तब कहेंगे फॉलो फादर। तो आज बाबा ने हमें, जो सदा बाबा कहते हैं फॉलो फादर, कभी भी फॉलो ब्रदर सिस्टर नहीं कहते, सी फादर मदर कहते हैं, सी ब्रदर सिस्टर नहीं कहते, इस पाठ को पक्का कराया है। क्योंकि हम जब यात्रा पे होते हैं तो यात्रा में कोई गाइड होता है, एक लक्ष्य होता है और बहुत सारे साइट सीन्स होते हैं। तो हम जिस गाड़ी में बैठे हैं, ज्ञान और योग की गाड़ी, उसके लक्ष्य तो हम सभी को पता है, संपूर्ण बनना, बाप समान बनना। इस रूहानी यात्रा में इस गाड़ी के हेडलाइट्स हैं ब्रह्मा बाबा और मम्मा, जिनको बाबा ने हमारे सामने निमित्त बनाया, एग्जाम्पल बनाया। बाकी सभी सुहावने साइट सीन्स आते हैं, कुछ अच्छे और कुछ ऐसे जो हमें शिक्षा दे के जाते हैं। लेकिन बाबा ने बताया संगठन में रहते हुए हर एक की विशेषता को देखना है, लेकिन उन विशेषताओं को देने वाला, उन विशेषताओं को उनमें भरने वाला वो कभी ना भूले।
उस आत्मा का विशेष पार्ट है जो बाबा ने उसी को वो विशेषता दी, उस नाते उस आत्मा का रिगार्ड हमें रखना है। लेकिन उस विशेषता से ना तो प्रभावित होना है और ना ही उस विशेषता से हमें रीस करनी है। अपना लक्ष्य और अपनी यात्रा पे पूरा पूरा अटेंशन देते हुए उस निमित्त जिसने बनाया है उसको और ब्रह्मा बाबा को जो अपने लक्ष्य तक पहुँचे हैं उनको फॉलो करना है। क्योंकि कोई कितना भी विशेष हो लेकिन अभी तक लक्ष्य पर तो नहीं पहुँचे। जो पहुँचे हैं हमारे सामने, हमारे बाबा, मम्मा, दादियाँ, उनको हम अपने जीवन में, उनके गुणों को जीवन में हम धारण करते चलें। ओम शांति।